खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद के सिरसिया इलाके के जमुनी कला टिटिहरिया से है, जहाँ पर दिव्य ज्योति जागृत संस्थान के द्वारा संस्कार शाला का अद्वितीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। श्रावस्ती जनपद के सिरसिया इलाके के जमुनी कला टिटिहरिया में इस कार्यशाला का आयोजन किया गया, जिसका नाम था प्रफुल्लित संस्कारशाला, जो कि बच्चों में नैतिक मूल्य एवं संस्कार संप्रेषित करने में सहायक रहा। बच्चों को विभिन्न रोचक गतिविधियों के साथ साथ संस्कारित किया गया। लेमन रेस, सैक रेस एवं अन्य खेलों के माध्यम से बच्चों ने संतुलित जीवन जीने की कला को सीखा। इतना ही नहीं, इस सत्र में बच्चों को प्रफुल्लित कर दिया गया। साध्वी दीपा भारती, प्रमुख मंथन संपूर्ण विकास केंद्र, स्वामी अर्जुनानंद, प्रचारक दिव्य योग जागृत संस्थान, स्वामी विष्णु प्रकाशानंद, स्वामी यशवीर व संस्थान से आए अन्य प्रतिनिधिगण ने इस कार्यक्रम में सम्मिलित होकर अपनी महत्व भूमिका निभाई। साथ ही भविष्य में श्रावस्ती में शिक्षा व्यवस्था करने का संकल्प लिया ताकि बच्चों के मूल्य बच्चों को मूल्यों के साथ साथ उचित शिक्षा के साधन मिल सके। सभी स्थानीय प्रतिनिधियों ने कार्यक्रम की भूरी भूरी सराहना करते हुए बच्चों के लिए उठाए गए इस शिक्षा प्रेरक प्रकल्प में सहयोग करने हेतु आश्वासन भी दिया। श्रावस्ती जनपद के सिरसिया इलाके की ये तस्वीरें हैं, जहाँ पर एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया।
बोले श्री सदगुरु महाराज की जय, सच्चे दरबार की जय। दिव्य ज्योति जागृति संस्थान का प्रकल्प मंथन संपूर्ण विकास केंद्र के तत्वाधान में जनपद श्रावस्ती ग्राम जमुनी कला के अंदर आज संस्कारशाला नाम का एक कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें 145 से ऊपर विद्यार्थीगण उपस्थित हुए। मंथन प्रकल्प की संयोजिका साध्वी दीपा भारती जी ने बच्चों को संबोधित करते हुए कहा कि आज भारत के अति पिछड़े जगहों पर शिक्षा की और सही शिक्षा की बहुत आवश्यकता है और आज बच्चों को शिक्षा के साथ संस्कार प्राप्त नहीं हो पा रहा है। इसी कारण से मंथन पूरे देश में, चाहे वो झुग्गी झोपड़ियों में हो, चाहे भारत के अति पिछड़े जनपदों में, शिक्षा और संस्कार दोनों ही उपलब्ध करा रहा है। और हमारे ऋषि मुनियों ने भी इस बात को कहा है कि किसी भी मनुष्य का संपूर्ण विकास तभी हो पाएगा जब शिक्षा के साथ संस्कार, संस्कार के साथ सत्संग और सत्संग के साथ अंतर जगत का ज्ञान प्राप्त होगा।
सर्वश्री आशुतोष महाराज जी एक ऐसे ही गुरु हैं जो शिक्षा के साथ दीक्षा प्रदान करते हैं और संपूर्ण विकास बच्चों के अंदर प्राप्त करवाते हैं। और आज इसी प्रकार का कार्यक्रम श्रावस्ती क्षेत्र में हुआ और आगामी दिनों में मंथन प्रकल्प इस जनपद में प्रगतिशील होकर के कार्य करेगा, ऐसा आ, आ, ऐसी ऐसी भावना आ, मंथन टीम की है। और आप आ, ये पूरा का पूरा जो जनपद है वो मंथन से बहुत प्रभावित होगा और बच्चों को संस्कार, संस्कृति सबसे अवगत कराएगा। और आज जब बच्चों बच्चे लोग जब यहाँ आए, विद्यार्थीगण आए और दिल्ली से आए मंथन की टीम ने जब एक्टिविटी करवाई, उसमें बहुत सारे गेम्स कराए गए और बच्चों के साथ इंट्रैक्शंस हुए, क्वेश्चन आंसर्स हुए। और जब बच्चों ने गेम और उन सभी गतिविधियों के साथ इन्वॉल्व हुए तो बच्चे बहुत खुश हुए। और आगामी दिनों में भी इस प्रकार की गतिविधियाँ, इस प्रकार के वर्कशॉप हों, ऐसे अनुरोध करके गए।